आज हम क्रिएट करने वाले हैं smooth title intro for your different kind of event poster, motion poster के लिए। तो सबसे पहले जैसे आप देख रहे हो मेरे यहाँ पे कुछ ग्राफिक्स रेडी हैं, प्लस मेरा टाइपोग्राफी भी यहाँ पे रेडी है। तो यहाँ पे हम motion graphics भी जनरेट करेंगे और टाइपोग्राफी भी यहाँ पे जनरेट करने वाले हैं, टाइपोग्राफी एनिमेशन जनरेट करने वाले। तो सबसे पहले अगर यहाँ पे आप देख रहे हो तो मेरा मेन टाइटल ये है अम्ब्रेला। तो पहले हम इसको एनिमेट करने वाले हैं और उसके लिए पहले देख लो जो ये फॉन्ट मैंने यूज किया है वो पिरुलेंट फॉन्ट है, रेगुलर है, प्लस मैंने साइज इसका एक सौ पचास यूज किया और फॉक्स बोल्ड मैंने ऑन रखा हुआ है। अगर यहाँ पे आप देख सकते हो तो ये प्रॉपर तरीके से आपको समझ में आएगा। पहला काम एक न्यू कंपोजिशन क्रिएट करते हैं हम लोग यहाँ पे nine twenty by one zero eight zero का, और मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, इसको नाम दे देता हूँ टेक्स्ट मेन टाइटल दे देता हूँ मैं इसको, मेन टाइटल कॉम्प जो रहेगा हमारा, और इसको मैं ओके करता हूँ गाइस। ओके करने के बाद क्या करेंगे, जो हमारा मेन कॉम्प है यहाँ से, उसमें से हमारा जो अम्ब्रेला वाला लेयर है उसको यहाँ से कंट्रोल एक्स कर देंगे, मतलब ये कॉपी भी होगा और इस कंपोजिशन में से कट भी हो गया। मेन टाइटल वाले कॉम्प में आएंगे और यहाँ पे क्या कर देंगे, उसको पेस्ट कर देंगे। एक बार खाली इसका एंकर पॉइंट चेक कर लेंगे, वो प्रॉपर सेंटर में है, प्लस उसको अलाइनमेंट भी चेक कर लेंगे, हाँ भाई है। अब वापस क्या करेंगे, हमारा ये रीजन ऑफ इंटरेस्ट वाला टूल सिलेक्ट करेंगे यहाँ से, और यहाँ पे आपको ड्रॉ कर देना है आपका रीजन ऑफ इंटरेस्ट, मतलब यही साइज हमें चाहिए यहाँ पे। तो मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे इसको प्रॉपर तरीके से ड्रॉ कर दिया है। अब मुझे इसी के साइज का कंपोजिशन चाहिए, तो बेस्ट वे आप यहाँ पे कंपोजिशन में चले जाओ और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है crop comp to region of interest, तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए तो ऑटोमेटिकली उसी के साइज का कंपोजिशन रेडी हो जाएगा। तो कंपोजिशन को क्रॉप करने का ये बेस्ट वे है और इजी और टाइम बचाता है आपका बहुत सारा। तो ये हमारे यहाँ पे जनरेट हो चुका है। अब क्या करना है, मुझे इसको एनिमेट करना है। तो एनिमेशन के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे जो प्रॉपर्टी यूज करने वाला हूँ, तो पहला प्रॉपर्टी मेरा एनिमेट का रहेगा। यहाँ पे जो है वो है मेरा पोजीशन का प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे चूज कर रहा हूँ, पोजीशन एनिमेटर में चूज कर रहा हूँ। और सबसे पहले मैं क्या कर दूंगा, पोजीशन यहाँ पे शिफ्ट कर दूंगा वाई एक्सिस में, आउट ऑफ the composition हम लेके चले जाएंगे। अब हमारा रेंज सिलेक्टर हम यहाँ से चूज करते हैं और रेंज सिलेक्टर में यहाँ पे स्टार्ट पे हमें जीरो नंबर फ्रेम पे मैंने की दे दिया है। यहाँ से चलता हूँ मैं ऑलमोस्ट तीन सेकंड के ऊपर, और यहाँ पे क्या करने की इसको हंड्रेड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, इसको हंड्रेड कर दिया, ये हमारा जनरेट हो चुका है। अब इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, एफ नाइन प्रेस करते हैं, चलते हैं ग्राफ एडिटर के अंदर, इसका ग्राफ को इस हिसाब से हम लोग एडिट कर देंगे। तो भाई ये हमारा ग्राफ यहाँ पे एडिट हो चुका है। अब उसके बाद जो दूसरा चीज है, मैं इसी के अंदर, मतलब ये एनिमेटर हो गया, तो यहाँ पे इसको नाम दे देता हूं मैं पोजीशन एनिमेटर। तो ये हमारा सबसे पहले हो चुका है। उसके बाद वापस एक और एनिमेटर मैं यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ। तो एनिमेट में जा रहा हूँ और मैं यूज कर रहा हूँ ट्रैकिंग।
तो मैंने यहाँ पे ट्रैकिंग अप्लाई कर दिया। अब ट्रैकिंग के अंदर तो पहले तो एनिमेटर का नाम दे दो यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ ट्रैकिंग। तो इसको भी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ट्रैकिंग अमाउंट में जो है यहाँ पे चेंज कर देता हूँ कुछ इस हिसाब से। तो ये मैंने कुछ यहाँ पे ट्रैकिंग अमाउंट ऑलमोस्ट हम रख लेते हैं फिफ्टी के आसपास, तो यहाँ पे ये गुड हो गया। अब चले आते हैं जीरो नंबर के फ्रेम के ऊपर और यहाँ पे की दे देंगे और यहाँ से चलते हैं हम ऑलमोस्ट कुछ यहीं पे रहेंगे थ्री सेकेंड के ऊपर ही, और ये वापस क्या कर देंगे, इसका वैल्यू मैं अप्लाई कर देता हूँ जीरो यहाँ पे। अब इसको भी सिलेक्ट करते हैं, एफ नाइन प्रेस करते हैं, चलते हैं ग्राफ एडिटर के अंदर और यहाँ पे क्या कर दूंगा मैं इसको, ओके we are just, हम इसको कुछ इस हिसाब से चेंज कर देंगे। तो ये हमारा ग्राफ यहाँ पे हो चुका है ट्रैकिंग के लिए। अब इसको मिनिमाइज कर देते हैं गाइस हमारे लेयर को, और इसका पोजीशन प्रॉपर्टी यहाँ पे ऑन करते हैं, यहाँ पे पोजीशन को की दे देते हैं। चलते हैं हम यहाँ पे और यहाँ पे भी क्या कर देंगे, पोजीशन को की दे देंगे। अब मुझे क्या करना है, इसका मैं थोड़ा शिफ्ट करता हूँ पोजीशन कुछ यहाँ पे, ऑलमोस्ट मैंने कुछ यहाँ पे पोजीशन इसका शिफ्ट कर दिया। वापस सिलेक्ट करते हैं इस कीज को भी और एफ नाइन प्रेस करते हैं, चलते हैं ग्राफ एडिटर के अंदर और यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको हम यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे, ग्राफ को कुछ इस हिसाब से एडिट कर देंगे। तो भाई हो चुका है। अब लेयर को सिलेक्ट करते हैं, you press करते हैं। अब जो मेरा ट्रैकिंग अमाउंट और पोजीशन अमाउंट है उन दोनों को मैं सिलेक्ट करता हूँ यहाँ से, और मैं चलता हूँ कुछ शिफ्ट पेज डाउन और एक दो तीन चार पांच फ्रेम आगे चलता हूँ मैं यहाँ पे, और इसको मैं क्या कर दें कुछ इस हिसाब से शिफ्ट कर देता हूँ। तो भाई ये एनिमेशन कैसे जनरेट होगा, अगर मैं यहाँ पे एन प्रेस कर दूँ और इसको प्ले करें एक बार तो हमें समझ में आएगा कैसे जनरेट। तो आप देख रहे हो बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से कुछ ये इस हिसाब से हमारा एनिमेशन जनरेट हो रहा है। ठीक है, ये गुड बेटर हो चुका है। तो भाई हमारा मेन टाइटल जो है वो एनिमेट यहाँ पे हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, इस चलते हैं हम हमारे मेन कंपोजिशन के अंदर और यहाँ पे लेके आ जाते हैं हमारे मेन टाइटल वाले कॉम्प को। तो मैं यहाँ पे लाके इसको जरा प्रेस कर देता हूँ, तो ये टाइटल कॉम्प हमारा आ चुका है यहाँ पे। अब थोड़ा इसको हमें क्या करना है और इंटरेस्टिंग बनाना है। तो सबसे पहले तो मैं इसको सोलो कर देता हूँ ताकि स्क्रीन के अंदर खाली हमारा मेन टाइटल विजिबल रहे। अब मुझे क्या करना है, जब ये you visible हो रहा है अम्ब्रेला का, मुझे थोड़ा इस एक अल्फाबेट के लिए यहाँ पे एक हल्का सा ग्लिच इफेक्ट जनरेट करना है। ठीक है, तो उसके लिए एक स्मार्ट वे पे काम करेंगे। देख लेते हैं भाई, हाँ यहीं पे हमारा you proper तरीके से दिख रहा है। तो मुझे यहाँ से इसके रिलेटेड दो लाइंस, दो पाथ जनरेट करने हैं। तो मैं उसके लिए क्या कर रहा हूँ, यहाँ से पेन टूल सिलेक्ट कर रहा हूँ और पेन टूल सिलेक्ट करने के बाद मैं क्या करूँगी, यहाँ पे की दे देता हूँ पाथ का, यहाँ पे वर्टेक्स अप्लाई करता हूँ, दूसरा शिफ्ट प्रेस के यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो भाई मेरे दो पाथ यहाँ पे बन चुके हैं। अब क्या करना है, इसका थोड़ा विड्थ हमें बढ़ाना है, तो मैं यहाँ पे कुछ इंक्रीज कर लेता हूँ विड्थ को इस हिसाब से। तो हाँ भाई ये विड्थ यहाँ पे मेरा जनरेट हो चुका है। अब इसको मैं यहाँ पे दे देता हूँ G L I T C H glitch shape one, मैंने यहाँ पे कर दिया इसको। और मैं क्या करूंगा, इसका एक डुप्लीकेट करता हूँ। ओके, अब इसका पोजीशन हम क्या कर देंगे, थोड़ा चेंज कर देंगे डुप्लीकेट वाले का, और मैं इसको यहाँ पे कुछ शिफ्ट कर देता हूँ इस हिसाब से। तो भाई ये दोनों यहाँ पे शिफ्ट हो चुके हैं। अब एनिमेट क्या करना है, मुझे इसका पाथ एनिमेट करना है। तो इन दोनों के क्या करेंगे, सबसे पहले पाथ की प्रॉपर्टी ओपन करते शेप में जाएंगे, यहाँ पे पाथ को की दे देते हैं। सेम चीज हमारे ग्लिच वन वाले पोर्शन में जाएंगे और यहाँ पे भी क्या करेंगे, शेप में जाके यहाँ पे भी पाथ की प्रॉपर्टी को की अप्लाई कर देंगे। अब दोनों लेयर को सिलेक्ट करते हैं, you press करते हैं। अब इन दोनों का क्या करना है कि भाई यहीं पे ये एग्जैक्टली सेटल्ड होना चाहिए। अब जैसे ये स्टार्टिंग में जाएंगे तो यहाँ पे मुझे पाथ को हल्का सा चेंज करना है। कैसे, तो भाई पहले तो मैं एक सिंगल पाथ को यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल करके नीचे वाले वर्टेक्स को सिलेक्ट करूंगा और उसको हल्का सा ऊपर, तो जहां तक ये यू का शेप है वहीं तक मुझे उसको लेके जाना है। सेम चीज अब इसको सिलेक्ट करेंगे, ये नीचे वाले वर्टेक्स को सिलेक्ट करेंगे और इसको भी क्या कर दूंगा मैं यहाँ पे शिफ्ट कर दूंगा। ठीक है, अब आएंगे स्टार्टिंग में आ जाते हैं हम लोग यहाँ पे गाइस। अब सबसे पहला काम क्या करना है मुझे कि जो मेरे वापस यहाँ पे कीज थे ना पाथ के, तो मैं इनको पहले सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको क्या करता हूँ थोड़ा नीचे की तरफ ड्रैग करता हूँ। सेम चीज नीचे वाले ये वाले path, sorry control Z, control करके ये वर्टेक्स को सिलेक्ट करो और इसको भी क्या करता हूँ हल्का सा शिफ्ट कर देता हूँ। अब see as much as similar रखना जरूरी नहीं कि हर बार प्रॉपरली वो हंड्रेड परसेंट सेम हो, थोड़ा बहुत प्लस माइनस चलेगा। हाँ, आपको हंड्रेड परसेंट सेम चाहिए तो आप गाइड्स वगैरह का यूज कर सकते हो, जैसे यहाँ पे है, या रूलर का आप यूज कर सकते हो यहाँ पे, sorry not this guide but आप प्रोपोर्शनल ग्रिड का यूज कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो यहाँ पे गाइड को यूज कर सकते हो, या कंट्रोल are press करो तो रूलर्स आ जाएंगे और आप इसको ऐसे प्रेस करते हुए इस गाइड को यूज कर सकते हो गाइस। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, बट मुझे यहाँ पे इतना परफेक्शन नहीं चाहिए तो मैंने इस हिसाब से रख लिया है। अब वापस से क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पे जो मेरा पाथ, ये वाला पाथ है बराबर, इसको नहीं बट हम नीचे वाले पाथ को पहले सिलेक्ट करेंगे और इसको क्या कर रहा हूँ मैं कंट्रोल करके दोनों वर्टेक्स सिलेक्ट कर रहा हूँ और मैं थोड़ा इसको यहाँ पे शिफ्ट कर देता हूँ पहले इसके ऊपर। अब क्या करेंगे वापस इसको नीचे की तरफ थोड़ा मैं शिफ्ट कर रहा हूँ यहाँ पे। अब सेम चीज यहाँ से इस पाथ को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, कंट्रोल करके दोनों वर्टेक्स को सिलेक्ट कर लो और मैं क्या करूंगा नीचे की तरफ यहाँ पे शिफ्ट करता हूँ सबसे पहले, और वापस क्या करेंगे इनको यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे थोड़ा और थोड़ा नीचे लेके आऊंगा मैं ऐसे, ओके गुड इनफ। तो भाई जैसे मैंने यहाँ पे इसको शिफ्ट कर दिया है। अब उसके बाद मुझे और क्या चाहिए भाई, दोनों पाथ मतलब ये सिलेक्टेड है तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और इसका क्या कर रहा हूँ साइज में थोड़ा छोटा कर रहा हूँ यहाँ पे। सेम चीज इसको भी पकड़ लेता हूँ, कंट्रोल करके ऊपर वाले वर्टेक्स को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे इसको भी कुछ हिसाब से छोटा कर देता हूँ। तो भाई दो शेप कुछ इस हिसाब से हमारे बने हुए यहाँ पे दिखते हैं। अब इन दोनों को सिलेक्ट कर लेता हूँ, एफ नाइन प्रेस करता हूँ, चलते हैं हम ग्राफ एडिटर के अंदर। ग्राफ को मैं क्या करूंगा थोड़ा जूम कर लेते हैं यहाँ पे, फिर से एक बार सिलेक्ट करते हैं, कुछ इस हिसाब से एडिट कर दूंगा। तो अब होगा क्या गाइस यहाँ पे कि जैसे ही यहाँ पे आगे जाता हुआ जाएगा, सी सडनली क्या हो जाएगा ये यहाँ पे चेंज होने वाला है, दिख रहा है आपको। तो भाई एग्जैक्टली जो मेरा यू यहाँ पे बनना है ना, तो यहाँ से यहाँ पे आ रहा है, तो उस टाइम पे यहाँ पे क्या हो जाना है, मेरा जो ये दोनों लेयर्स है यहाँ पे इन दोनों को सिलेक्ट करते हैं, ऑल्ट करके यहाँ से क्या कर देंगे इनको ट्रिम कर देंगे। सेम चीज यहाँ पे आएंगे, एक फ्रेम में आगे जा रहा हूँ, दो फ्रेम, तो सॉरी एक ही फ्रेम आगे जाएंगे और दोनों लेयर को क्या कर देंगे, यहाँ से भी हम ट्रिम कर देंगे। तो भाई ये हमारा कुछ यहाँ पे एनिमेशन जनरेट होगा, तो एक ग्लिच वाला इफेक्ट हमारे लिए जनरेट करेगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारा हो चुका है मेन टाइटल एनिमेशन। स्मूथली हमने इसको जनरेट किया है हमारे motion poster के लिए, हमारे टाइपोग्राफी एनिमेशन को यहाँ पे, या फिर आप कह लो स्मूथ टाइटल एनिमेशन को। अब उसके बाद क्या करना है कि भाई ये यहाँ पे जनरेट हो चुका है, इसको थोड़ा कंपोजिशन को यहाँ पे सेट कर लेते हैं। अब मुझे इसके बाद जो एनिमेट करना है तो मेरे बाकी के जो फॉन्ट है उसके अंदर, तो मेरा फैशन मीडिया फॉन्ट है उसको अब हम यहाँ पे रिवील करते हैं। अब इसका एनिमेशन कहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, तो ऑलमोस्ट जैसे ये अम्ब्रेला यहाँ पे आने वाला है, जैसे ही मेरा ये एल वाला चीज है यहीं से मुझे इसका एनिमेशन स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो एनिमेट करने वाला हूँ तो एनिमेटर में जाएंगे और इसका हम एनिमेट करेंगे ऑपेसिटी वाला प्रॉपर्टी, ऑपेसिटी एनिमेटर। यहाँ पे क्लिक कर दो और यहाँ पे नाम दे दो ऑपेसिटी, ठीक है, ताकि आपको समझ में आए, आपके बाद के काम करने वाले को भी ये समझ में आए। और मैं स्टार्टिंग में क्या कर देता हूँ, ऑपेसिटी यहाँ पे जीरो कर देता हूँ। अब रेंज सिलेक्टर में जाएंगे, यहाँ पे स्टार्ट को की दे देंगे और जैसे ही हमारा ए पूरा का पूरा रिवील हो रहा है, मतलब ऑलमोस्ट थ्री सेकेंड, तो थोड़ा हम क्या जाएंगे यहाँ से दस फ्रेम आगे चले जाएंगे। अब क्या करेंगे, इसको भी मैं यहाँ पे रिवील कर रहा हूँ कुछ इस हिसाब से। अब वापस क्या करते हैं, इस लेयर को सिलेक्ट करेंगे, you press करेंगे और साथ में अब करेंगे शिफ्ट एंड पी, लेयर को सिलेक्टेड रखना है। यहाँ पे मैं पोजीशन को सेटल करता हूँ। अब आगे वाली की फ्रेम पे यहाँ पे आ जाएंगे हम लोग। अब पोजीशन कहाँ पे रखना है, तो मैं यहाँ पे ऑन करता हूँ मेरा प्रोपोर्शनल ग्रिड रेफरेंस के लिए मुझे सेंटर से बिल्कुल इस तरफ रखना है पोजीशन स्टार्टिंग में इसका, तो मैं यहाँ से इसको मूव कर रहा हूँ और कुछ इस हिसाब से मैं क्या कर रहा हूँ, इसको सेट कर देता हूँ। Okay done. तो अब क्या करेंगे, इन दोनों पैरामीटर्स की कीज को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, एफ नाइन प्रेस करेंगे, चलते हैं ग्राफ एडिटर के अंदर और ग्राफ को क्या कर देंगे, कुछ इस हिसाब से हम एडिट कर देंगे गाइस। तो हमारा सेकेंडरी टाइटल एनिमेशन भी यहाँ पे जनरेट हो चुका है। इसको हाइड कर देते हैं और प्रोपोर्शनल ग्रिड को भी मैं यहाँ से हाइड करता हूँ, सॉरी। ओके, तो अब अगर आप देखोगे तो ये क्या होगा, यहाँ से कुछ इस हिसाब से रिवील होगा गाइस। तो ये भी हमारा यहाँ पे एनिमेट हो चुका है। अब उसके बाद जो एनिमेट करना है वो मेरे दो और, एक है मेरा रेक्टेंगल ग्राफिक्स जो है उसको हमें मोशन में कन्वर्ट करना है, प्लस मेरे पास दूसरा मेरा एक वर्ड है जो है इवेंट, हमारी टाइपोग्राफी, उसको भी हमें क्या करना है यहाँ पे एनिमेट करना है। तो अब क्या करेंगे गाइस, सबसे पहले मुझे किसको एनिमेट करना है, जो हमारा इवेंट वाला बॉक्स है उसको हमें यहाँ पे क्या करना है, एनिमेट करना है। तो इसके लिए मुझे दो चीज चाहिए, एक तो इसका पोजीशन प्रॉपर्टी चाहिए, तो मैंने यहाँ पे इसको की दे दिया है। दूसरा चीज यहाँ पे अंदर जाएंगे और मैं यहाँ पे एनिमेट करने वाला हूँ रेक्टेंगल पाथ के अंदर साइज को। अब आप सोचोगे तो स्केल को क्यों एनिमेट नहीं कर रहा, क्योंकि हमने यहाँ पे हमारे इस शेप को अप्लाई किया हुआ है स्ट्रोक। अगर मैं इसका स्केल एनिमेट करता हूँ किसी एक डायरेक्शन के अंदर तो आप देखोगे यहाँ पे स्ट्रोक विड्थ में चेंज आ रहा है, यहाँ पे स्ट्रोक की थिकनेस कम रह रही है और यहाँ पे स्ट्रोक की थिकनेस बढ़ रही है, जो मुझे बिल्कुल भी नहीं चाहिए। इसलिए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, साइज को एनिमेट कर रहे हैं। तो लेयर को सिलेक्ट करते हैं और you press करते हैं। अब इसका एनिमेशन कैसा होना चाहिए, तो भाई हमारा जो इवेंट वाला यहाँ पे, सॉरी फैशन वाला जो है यहाँ पे उसको you press करते हैं तो भाई इसका टाइमिंग यहाँ से कुछ स्टार्ट हो रहा है। तो सेम चीज, बट इसको मुझे कैसे एनिमेट करना है, यहाँ से स्टार्ट करना है एनिमेट करना। तो अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, जो मेरा इवेंट बॉक्स है इसको यहाँ पे भी की दे देता हूँ दोनों जगह पे। और स्टार्टिंग में इसका पोजिशन मुझे क्या चाहिए, सबसे पहले इसको स्केल कर लेते हैं गाइस हम लोग, सॉरी यहाँ पे मैं सबसे पहले इसको स्केल कर लेता हूँ, तो कुछ ये इस हिसाब से स्केल हो जाएगा। अब मैं इसका पोजीशन क्या कर रहा हूँ, कंपोजिशन से मैं यहाँ पे इसको बाहर की तरफ लेके जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये यहाँ से कंपोजिशन से बाहर की तरफ जा चुका है। अब इन दोनों को सिलेक्ट करते हैं हम यहाँ पे दोनों प्रॉपर्टीज की कीज को एफ नाइन प्रेस करके इजी में कन्वर्ट करते हैं। चलते हैं ग्राफ एडिटर के अंदर और ग्राफ को क्या कर देंगे, कुछ इस हिसाब से हम लोग एडिट कर देंगे। फिर से सिलेक्ट करते हैं और इसको भी क्या कर देंगे, कुछ इस हिसाब से हमने एडिट कर दिया है। अब उसके साथ मुझे क्या चाहिए कि भाई जैसे ये वाला बॉक्स अंदर आता है उसी टाइम पे मुझे क्या चाहिए, मेरा इवेंट वाला टेक्स्ट भी अंदर की तरफ लेके आना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे इवेंट वाले टेक्स्ट लेयर को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे पोजीशन प्रॉपर्टी उसकी ओपन करते हैं यहाँ पे और इसको की दे देते हैं। चलते हैं हम हमारी नेक्स्ट की फ्रेम के ऊपर और यहाँ पे मतलब जहाँ पे हमारा बॉक्स का एनिमेशन खत्म हो रहा है बिल्कुल वहीं पे आएंगे और यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको भी हम की अप्लाई कर देंगे। वापस चले आएंगे उसके फर्स्ट की के ऊपर और इसका पोजीशन क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे कुछ यहाँ पे हम लोग, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे एनिमेट कुछ इस हिसाब से होगा। अब इन दोनों की इसको भी सिलेक्ट करते हैं, एफ नाइन प्रेस करते हैं, चलते हैं ग्राफ एडिटर के अंदर, इसका ग्राफ भी हम क्या कर देंगे, कुछ इस हिसाब से एडिट कर देंगे यहाँ पे। तो ये भी हमारा क्या हो चुका है, यहाँ पे एडिट प्रॉपर तरीके से हो चुका है। तो अब जब ये अंदर आएगा तो कुछ इस हिसाब से क्या होगा, सेटल होगा यहाँ पे प्रॉपर तरीके से। तो हाँ भाई ये भी हमारा बेटर हो चुका है। तो हमारा तीसरा टाइटल भी यहाँ पे एनिमेट हो चुका है। मेन टाइटल हमारा अम्ब्रे वाला, अम्ब्रेला वाला और दो सब टाइटल थे, फैशन मीडिया और इवेंट वाला, और उसके साथ हमारा ग्राफिक्स था जो रेक्टेंगल ग्राफिक्स, वो भी हमने यहाँ पे एनिमेट कर लिया है। अब मेन चीज इसके बाद मुझे एक इमेज को यहाँ पे बैकग्राउंड में एनिमेट करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे मेरे एसेट वाले पैनल में जाता हूँ, मेरे कॉम्प को मैं सेट कर देता हूँ कंपोजिशन वाले फोल्डर के अंदर, और यहाँ पे मेरे एसेट पैनल में जाता हूँ और मेरा इमेज है उसको मैं लाके यहाँ पे बैकग्राउंड पे सेटल करता हूँ। अब क्या करना हूँ, इसका मैं स्केल डाउन करूंगा थोड़ा, तो या फिर आप क्या कर दो, सिलेक्ट करो लेयर को, कंट्रोल ऑल्ट एंड एफ दबा दो, तो ये आपकी कंपोजिशन का साइज रिटेन कर लेगा, ठीक है ना। हाँ, अगर आपका इमेज स्क्वीज या स्ट्रेच हो रहा है तो आप उसको नॉर्मली जाके स्केल डाउन करना, कंट्रोल ऑल्ट एफ प्रेस मत करना, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना। तो ये यहाँ पे प्रॉपर तरीके से सेट हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, इसको एनिमेट करना है। तो भाई ये एनिमेशन कहाँ से स्टार्ट करना है, मुझे यहीं से स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इसका पोजीशन प्रॉपर्टी ओपन करता हूँ, इसको यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और एक चीज मैं यहाँ पे इसका चेंज कर देता हूँ कलर कुछ अलग तरीके से। लेबलिंग करना बहुत जरूरी है, इसको हमेशा ध्यान में रखना। तो मैंने यहाँ पे इसको अलग लेबल दे दिया। अब यहाँ से हम जाएंगे और ऑलमोस्ट लाइक कहाँ पे हम इसको शिफ्ट करेंगे, जो हमारा अम्ब्रेला वाला टेक्स्ट है या फिर फैशन मीडिया, हम you press करते हैं यहाँ पे ओके। तो हम चार सेकंड पे जाएंगे ऑलमोस्ट यहाँ पे, फोर सेकेंड के ऊपर एक फ्रेम चले आते हैं आगे और इसका क्या करेंगे, पोजीशन यहाँ पे भी सेटल की दे देते हैं। बट यहाँ पे इसका पोजीशन कहाँ पे जाना है, मुझे थोड़ा यहाँ पे ऊपर की तरफ लेके जाना है कुछ यहाँ पे। तो आप यहाँ पे अपने ब्रांड का लोगो ऐड कर सकते हो या कोई और इंफॉर्मेटिव चीजें यहाँ पे डालनी है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो। मैं यहाँ पे अभी कुछ ऐड नहीं कर रहा हूँ, but you can add it over there. और यहाँ पे मैं इसका पोजीशन क्या कर रहा हूँ, कंपोजिशन से पूरा का पूरा यहाँ से बाहर निकाल देता हूँ कुछ इस हिसाब से, ठीक है। अब इन कीज को यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे, एफ नाइन प्रेस करते हैं, चलते हैं ग्राफ एडिटर के अंदर और यहाँ पे भी ग्राफ को क्या कर देंगे, कुछ इस हिसाब से हम लोग एडिट कर देंगे। तो भाई ये भी हमारे यहाँ पे एडिट हो चुका है। तो हमारा स्मूथ टाइटल एनिमेशन प्लस हमारा motion poster एनिमेशन यहाँ पे प्रॉपर तरीके से रेडी हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, जस्ट खाली यहाँ पे हमारे वर्क एरिया को ट्रिम कर लेते हैं। अब इसको प्ले करके देखते हैं हमारा फाइनल एनिमेशन को भाई। तो अभी आप देख रहे हो बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से हमारा स्मूथ टाइटल एनिमेशन यहाँ पे हो रहा है, प्लस हमारा motion poster भी बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से यहाँ पे रिवील हो रहा है। तो I hope इस tutorial के अंदर आपको बहुत सारी नई चीजें सीखने को मिली होगी और ये आपके बेनिफिशियल रहेगा आपके नेक्स्ट प्रोजेक्ट के लिए। तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, गुड बाय।